नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आरपीएफ भर्ती के बारे में। जी हां दोस्तों, आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी निकलने जा रही है 9000 से ज़्यादा पदों पे, जिसमें से आपके आधे पद महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगे। जी हां दोस्तों, आपके साढ़े चार हज़ार पद आपके महिलाओं के लिए आरक्षित रहने वाले हैं। टोटल मिला के दोस्तों 9000 पदों पे आपकी वैकेंसी रहेगी। दसवीं पास, बारहवीं पास ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल बताने वाले हैं कि वैकेंसी के आवेदन कब से स्टार्ट होने वाले, लास्ट डेट आपकी कब रहेगी, ऑफिशियल न्यूज़ आपको हम बताएंगे वैकेंसी से रिलेटेड, सैलरी पैकेज भी इस वैकेंसी की काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। दोस्तों सभी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो भी है वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बिना किसी देरी के हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो अब वैकेंसी से रिलेटेड आपको सारी डिटेल दे देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे रेलवे प्रोटेक्शन सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। टोटल मिला के आपकी वैकेंसीज रहेगी 9000। ऑर्गेनाइजेशन आपका यहाँ पे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ रहेगा। दोस्तों आपके जो एग्जाम की जो यहाँ पे कौन सी पोस्ट रहने वाली है, कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की आपकी पोस्ट रहेगी, दोनों का अलग अलग एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इसमें से आधी सीटें आपकी महिलाओं के लिए आरक्षित रहने वाली है। दोस्तों वैकेंसी के लिए अप्लाई कैसे करना है, इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैंने मेंशन करा है, वहां पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। टोटल मिला के पांच आपके यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के स्टेजेस रहने वाली। सबसे पहले आपका सीबीटी एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, उसके बाद में physical endurance test, physical medical test, document verification और मेडिकल एग्जामिनेशन आपका होगा। और दोस्तों वैकेंसी के लिए जो एज लिमिट का क्राइटेरिया रखा गया है, आपके यहाँ पे मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम 25 साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया रहने वाला है। एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा। एससी एसटी के कैंडिडेट को 5 साल का, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल का, अलग से अदर कैंडिडेट जैसे कि यहाँ पे एक्स सर्विसमैन, विडो और डाइवोर्स्ड वुमेन, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, उनके लिए भी यहाँ पे अलग से क्राइटेरिया रखा गया है एज रिलैक्सेशन का। दोस्तों रेलवे हमेशा नोटिफिकेशन निकालता तो C E N one, C E N two या सी ई एन थ्री में निकालता, मतलब कि आपके यहाँ पे जनवरी, फरवरी, मार्च कभी भी आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो सकता है। एप्लीकेशन फीस वैकेंसी के लिए यहाँ पे जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये रहेगी। वहीं अगर एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट के लिए देखें तो ढाई सौ रुपये आपकी फीस रहने वाली है। वैकेंसी के लिए पे स्केल आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। यहाँ पे बेसिक पे इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपका रहेगा। अदर अलाउंस भी आपको मिलेंगे, काफ़ी अच्छी सैलरी आपकी रहेगी, पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग सैलरी मिलेगी। दोस्तों वैकेंसी यहाँ पे कांस्टेबल और यहाँ पे जो ऐसा ही रहेगा, उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर के पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन मांगी गई है। और दोस्तों यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस भी मैंने बता रखा है। रेलवे में अगर आप आवेदन करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना नाम, father's name, email ID, mobile number डाल के आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। उसमें आपके पास मेल और कॉन्टैक्ट के थ्रू, आपके एसएमएस के थ्रू एक ओटीपी आएगा, उसी से आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। वेरिफिकेशन के बाद में आपके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड जनरेट होगा, उसके बाद में आपको सारी डिटेल फिल करनी पड़ेगी। दोस्तों जैसे ही वैकेंसी के आवेदन स्टार्ट होंगे, अप्लाई का लिंक यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों ऑफिशियल न्यूज़ का लिंक यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं। रेल मिनिस्ट्री ने अनाउंसमेंट कर दिया वैकेंसी का, आपकी 9000 पोस्टों का आवेदन आपके जनवरी या लास्ट फरवरी में आपके यहाँ पे आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों आपके बहुत ही जल्दी वैकेंसी के आवेदन स्टार्ट होने वाले हैं, तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिएगा, ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा क्योंकि अब यहाँ पे 2022 में इलेक्शंस आने वाले, इस वजह से आपका जल्दी ही एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो दोस्तों ये आपका वैकेंसी का पूरा प्रोसेस रहेगा, मैंने बता दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में।